हेलो फ्रेंट्स, आज मैं आपको देः पैनिक रूम गेश्च वी के बारे में बताने जारी हूं, जिसमें एक माँ बेटी एक रूम में बंद होते हैं और रूम से बहाँ निकलने पर एक मर्डर उन्हें मार देगा, तो आखिर वो दोनों किस तरह से बचते हैं और खुद को रूम से बाहान निकालते हैं मूवी की शुरुवात में एक औरत को दिखाया जाता है जिसका नाम मिग है उसके 11 सल की एक बेटी भी है जिसका नाम सैरा है मिग का अभी हाल ही में तलाक हुआ होता है इसलिए वो कहीं और शिफ्ट होने के लिए अपनी बेटी सेरा के साथ एक घर खरीने नियू यॉयॉक आई होती है ये घर किसी बहुत ही अमीर आदमी का था और इसलिए उस आदमी ने इस घर को बहुत ही शानदार और लाजवाब तरीके से बनवाया हुआ था पर अब उसकी मौत होने की वज़े से ये मकान बिग रहा था अब क्योंकि इस घर का मालिक पैर से थोड़ा अपाहिस था इसलिए उसने घर में उपर नीचे जाने के लिए लिफ्ट लगवाया हुआ था यहां के सारी सुवधाएं देखकर यहां के हर चीज़े देखकर सारा को यह घर बहुत पसंद आता है मालिक ने घर में एक छोटा सा रूम भी बनवाया था जिसका नाम था पैनिक रूम यहां बहुत सारे मोनिटर लगे होते हैं जो घर के सारे कैमरास के साथ कनेक्टिट होते हैं इस रूम में काफी सारे security सिस्टम होते हैं जिस्से कभी किसी emergency कंडीशन में कोई भी यहां आकर खुद को बचा सकता है इसके दिवारे भी स्टील की बड़ी होती हैं काफी मजबूत होती हैं ये सब देखकर मैं ये घर खरी लेती है और ये लोग इस घर में पंदा दिन बाद शिप्ट होने वाले थे पर क्योंकि ये मकान उन्हें बहुत ही ज़्यादा पसंद आ गया था इसलिए वो लोग पंद नहीं कर पाती और वहां से चली जाती है अब ये दोनों सो जाते हैं काफी ज़्यादा रात होने के बाद यहां कुछ चोर आते हैं जो मैक के घर में घुसना चाते हैं पर सब कुछ अंदर से बंद होने की वज़े से ये लोग अंदर नहीं घुस पाते तो उन्हीं में से ए और इसी आदमी ने इस घर के पैनिक रूम को बनाया है और इसके साथ इसके दो साथी और हैं जिन में से एक का नाम जूनियर है ये इस घर के मालिक का पोता है और दूसरे का नाम राउल है जिसे जूनियर नहीं यहां पर लेके आने के लिए हायर किया है ये एक मर्डरर है जो पैसे के लिए किसी को भी मारता है बरनम बताता है कि यहां तो लोग है हमें यहां से चलना चाहिए मैं अब यहां चोरी नहीं कर सकता और वो जाने लगता है दरसल इन लोगों को यह पता था कि यहां पर जो लोग आने वाले हैं वो 15 दिन बाद आएंगे इसलिए इन्होंने आज ही चोरी का प्लैन किया था पर ऐसा नहीं हुआ ये लोग तो आज ही शिप्ट हो गई थे इसलिए वो आदमी जानी लगता है तब ही जूनियर जिसने इस चोरी का पूरा प्लैन बनाया है वो कहता है कि यहां 3 मिलियन डॉलर है हमें ये सारे पैसे चाहिए हमें इसकी जरूरत है ये सुनकर बनना भी रुख जाता है क्योंकि उसे भी पैसों की जरूरत थी इसलिए तो वो यहां इनके साथ चोरी में शामिल हुआ था अब ये तीनों चोरी की प्लैनिंग करने लगते हैं इसी बीच मैक की नीन खुल जाती है वो वाश रूम जाती है और जाते समय वो पैनिक रूम की लाइट चलाते हुए जाती है और वापस आते समय वो लाइट बन करना भूल जाती है और सोने लगती है पर पैनिक रूम के लाइट की रोशनी से वो सू नहीं पाती वो रोशनी उसके आँखों में लग रही होती है इसलिए वो उटकर लाइट बन करने आती है तब ही उसे मॉनिटर पर वो तीनों चोर दिखाई देती है वो समझ जाती है कि ये तीनों चोर हैं और मेरी घर में चोरी करने आये हैं और इनसे हम मा बेटी को खत्रा भी है इसलिए वो घवराहट में भागते हुए अपनी बेटी सारा के पाच जाती है वो चोर भी इसे भागता हुआ देख लेते हैं पर मेक सारा को लेकर लिफ्ट में गुज जाती है वो चोर समझ जाते हैं कि ये नीचे आ रही है इसलिए वो भागते भागते नीचे आने लगते हैं पर सारा नीचे आते ही लिप्ट को रोब कर वापस उसे थर्ड फ्लोर पर उपर ले जाती है और वहां वो सारा के साथ पैनिक रूम में घुज जाती है और उसे अंदर से बं करती रहा था अब राओल कहता है कि कहीं उस ओरत ने पुलिस को फोन न कर दिया हुआ पर बरनान कहता है कि लहाजा और शूम ही आप कर सकती दिखाए दिंद बोलने पर वो आवाज घर में गूशती थी मैग उसमें बोलती है कि तुम्हें जो कुछ भी चाहिए उसे लो और जाओ यहां से अब स्पीकर की आवाज से वो चोड़ ये बास सुन लेते हैं पर अपनी बात कर जवाब उन्हें लिखकर बताना पड़ेगा क्योंकि मैग उनकी आवाज नहीं सुन सकती थी इसलिए व मुझे तुम पर भरोसा नहीं है अब जुन image क्याता है कि अंदर जाने का कोई और रास्ता नहीं हम था सकते हैं जब वह अंदर से खुलेगा अब जूनिय और राउल थर्ड फ्लोर से मतलब उस पैनिक रूम के नीचे से उस छट को तोड़ना शुरू कर देते हैं ताकि छेत करके उपर उस रूम में जा सकें पर बर्नम कहता है कि इन सब चीर्व के करने से कोई फैदा नहीं होगा मैंने इस रूम को बहुत ह से बनवाया है और सच में ऐसा ही हुआ जब यह लोग दिवाल को थोड़ा सा तोड़ते हैं तो उसमें स्टील की मोटी परत आ जाती है और उसे तोड़ा नहीं जा सकता तभी बर्नम गैस सिलेंडर को लेकर आता है और पैनिक रूम में छोड़ना शुरू कर देता है ताकि सांस फूनने पर वो दोनों मावलिटी बाहर आ जाएं अब अंदर में ओ सारा घबरा रहे होते हैं तब सारा को लाइटर नजराता है वो खुद को और सारा को लिटा देती है और उस तरफ लाइटर से आग लगा देती है पूरी आग उस पाइप से भापत चले जाती है जि कि उसे देखकर कोई अंदर से बाहर आए और उनकी मदद करें और ऐसा ही होता है घर के अंदर से एक आदमी बाहर आता है वो इधर उधर देखता है तो उसे कोई भी दिखाई नहीं देता और नहीं उसे सैरा और मैग की आवाज चुनाई देती है इसलिए वो परदे लगा कर वहां से चला जाता है ये दोनों ये देखकर बहुत उदास हो जाती है अब ये तीनों चोर नीचे आकर आपस में ही जगडा करने लगते हैं इन्हें जगडा करता हुआ देख मैं अपना फून जो की बगल वाले कमरे में ही भूलाई थी वहां से लाने की सोचती है और धीरे फोन लेकर वापस पैनिक रोम में घुज जाती है अब मैग कहीं पर कॉल करने लगती है पर वहाँ पर नेटवर्क ना होने की विरे से वो कहीं भी कॉल नहीं कर पाती तब ही उसे एक बात याद आती है कि उसने यहां का फोन एक्टिवेट नहीं करवाया था पर बाकी पूरे घर का फोन तो एक्टिवेट है और अगर इन्हें में लाइन मिल जाए तो उसे इस फोन से कनेक्ट करके वो किसी को भी कॉल कर सकती है अब ये दोनों उस में लाइन को ढूनने लगते हैं इन्हें वो में लाइन मिल जाती है अब मैग इसे उस फोन से कनेक्ट करती है और जो जल गया था पूरी तरह से जलने की वज़े से बहुत परेशान थाнок। इसलिए वो यहां से जाने की सोचता है। वो कहता है कि मैं तो जा रहा हूं। और वो जाने से पहले ये भी बताता है कि यहां 3 मिलियोड डॉलर से भी ज्यादा पैसे हैं। ये बात सुनकर वो मर्डरर इसे गोली मार देता है जिसे इसकी मौत हो जाती है ये सब देखकर बर्नम को बहुत बुरा लगता है वो ये सब नहीं चाता था वो एक साफ दिल का इंसान था और सिर्फ या पैसो की जरुवत की वज़े से इनके साथ चोरे में शामिल हुआ था तब ही जरुआजे पर एक आदमी आता है ये वही है जिसे मैग ने कॉल किया था मैग का हस्बेंड स्टीफन अब राउल उसे अंदर बुला कर बहुत मारता है बर्नम इसे रोकने की कोशिश भी करता है पर वो बर्नम पर ही गुस्सा करने लगता है और जब वो इसका आईडी कार्ट देखते हैं तो इन्हें पता चलता है कि ये मैग का हस्बेंड है और इसका नम स्टीफन है राउल बर्नम को बंदूग दिखा कर डराता है और कहता है कि मुझे उस पैनिक रूम में अंदर जाने का कोई रास्ता बताओ कोई तो तरीका बताओ वर्नम मैं अब तुम्हें भी मार दूँगा तो अब बर्नम खुद को बचाने के लिए कहता है कि हाँ मेरे पास एक उप अगर उसकी दवाई उसे टाइम पर ना दी जाए तो उसकी जान को भी खत्रा है यह देखकर मैक बहुत परिशान हो जाती है उसे कुछ भी समझ नहीं आता कि वो क्या करे सारा की तबेद बिगड़ती ही जाती है जिससे मैक भी घबरा जाती है वो इधर उधर कुछ मीठी चीच खाने के लिए ढूंगती है पर रूम में कुछ भी चीच नहीं थी उधर दूसरी तरफ राउल स्टीफन को मारता जाता है बर्नम उसे धका देकर मना करता है कि बस छोड़ दो इसे वो अपनी जाकेट निकाल कर कैमरे के आगे लगा देता है जिससे मैक को कुछ भी न हुआ है जबकि वो राउल नहीं बलकि उसका हस्बें स्टीफन था उसने राउल के कपड़े पहने हुए थे अब सैरा की बिगड़ती हुई हालत को देखकर मैक को इस पैनिक रूम से बाहर निकलना था उसकी दवाईयां और इंग्जक्शन फ्रीज में से लेकर आना था इ मैक अब सीधा फ्रीज की तरफ भागते हुए जाती है और इंग्जक्शन और दवायां निकालती है अब उधर राउल पैनिक रूम के बाहर खड़ा होता है और बर्नम भी भागते हुए वहां आ जाता है जब मैक वापस आती है तो राउल को पैनिक रूम के दर्वाजय के बार खड़ा देख वह बहुत डर जाती है वह सीधा पैनिक रूम के अंदर भागने की कोशिश करती है पर बर्नम उसे पकड़ लेता है वह बहुत कोशिश करती है कि वह किसी तरह अंदर घुच जाए और उस रूम को अंदर से बन कर ले पर ऐसा नहीं कर पाती उसकी और ब इंजेक्शन रूम के अंदर फैंक देती है पर जटपट दर्वाजा बंद करने के चकर में राउल का हाथ उस दर्वाजे में फस जाता है वो दर्ट से तडब जाता है और दर्वाजा खोलकर अपना हाथ निकालने की सोचता है पर बर्नम उसे ऐसा करने से मना कर देता है कि कहीं मेग हमें मार ना दे उसके पास बंदूग भी हो सकती है मेग को अपने पास राउल की पड़ी हुई बंदूग मिल जाती है जिसे उठा कर वो माइक में आकर बोलती है कि मेरी बेटी को वह injection लगा दो वरना बाहर आते ही मैं तुम दोनों को मार दूँगी दरसल मेग अप मैग नीचे चली जाती है और बर्नम दर्वाजा खोल कर राउल का हाथ निकालता है जो दर्द से तडप रहा था अब बर्नम सायरा को इंजक्शन लगाता है और बताता है कि मैं भी अपने बच्चे के लिए ही यहां इस चोरी में शामिल हुआ हूँ मैं किसी को भी नुकसान देखती है कि बाहर पुलिस आई है वो कहती है कि अंदर सब कुस ठीक है वो ऐसा शो करती है कि उसे कोई दिक्कत नहीं है और पुलिस वहां से चली जाती है पुलिस को मैं के हजबें स्टीफन ने यहां आने से पहले ही कॉल किया था अब मैं घर के सारे कैमरा को तोड़ने लगती है दूसरी तरफ बरनम्ति जोरी में से वो बॉंड निकालता है जो पूरे बारीस मिलियन डॉलर के थे अब क्योंकि मैंग ने सारे कैमरा को तोड़ दिया था इसलिए यह दोनों यह नहीं देख सकते थे कि बाहर क्या हो रहा है मैं क्या कर रही है और कहीं इंपर एक जाओ के तोर पर अपने सामनी रखता है तबिष्टे से मैंग आ जाती है और बड़े से हतोडे से रावल पर हमला करती है रावल निचे फिर गर जाता है और बरनम्त को गोली मारց को भाग रहा होता है वह वहापस अंद्र आ जाता है और देखता है México मैं कोगोली मारने वो थोड़ी दर पहले भागने वाला था पर तभी वहां पूलिस आकर उसे रोकती है और कहती है कि तुमारे हाथ में जो कुछ भी है उसे नीचे गिराओ वर्नम वो 22 मिलियन डॉलर वाला बॉंड नीचे गिरा देता है और हाथ उपर करके खड़ा हो जाता है और इसी के साथ इस मूवी का यहीं एंड हो जाता है अब आपको यह मूवी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं थैंक्स फूर वाचिंग काई